प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बीए भाग फर्स्ट के एक और महत्वपूर्ण प्रश्न, आज हम बीए भाग फर्स्ट के paper first introduction of sociology समाजशास्त्र का परिचय के एक और महत्वपूर्ण प्रश्न, द्वैतिक समूह किसे कहते हैं, द्वैतिक समूह का अर्थ एवं परिभाषा व विशेषताओं पर कुछ विस्तृत चर्चा करेंगे। जहां हमने पिछले वीडियो के अंतर्गत प्राथमिक समूह किसे कहते हैं, प्राथमिक समूह क्या है, प्राथमिक समूह का अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं एवं महत्व पर कुछ विस्तृत विस्तृत चर्चा की थी। उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम द्वैतिक समूह किसे कहते हैं, द्वैतिक समूह का अर्थ, परिभाषा एवं विशेषताओं पर कुछ विस्तृत चर्चा करेंगे। प्राथमिक समूह की अवधारणा के कारण ही द्वैतिक समूह की अवधारणा का विकास हो सका। George C Homans, Kingsley Davis आदि विद्वानों ने द्वैतिक समूह पर प्रकाश डाला। यहाँ हम कहें कि प्राथमिक समूह के विपरीत जो सभी विशेषताएं पाई जाती हैं उन्हें ही द्वैतिक समूह के नाम से जाना जा सकता है। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि प्राथमिक समूह और द्वैतिक समूह वे हैं जिनके अंतर्गत सामान्यतः सामाजिक संबंधों में घनिष्ठता का अभाव पाया जाता है। उन सभी समूह को द्वैतिक समूह के नाम से जाना जा सकता है। द्वैतिक समूह के अर्थ एवं परिभाषाओं को विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने ढंग से परिभाषित करने का प्रयास किया है। प्रमुख समाजशास्त्री बीरेस्टिड ने अपने विचारों को अभिव्यक्त करते हुए कहा है कि द्वैतिक समूह वे सभी समूह हैं जो प्राथमिक समूह नहीं है। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि वे सभी समूह द्वैतिक कहलाते हैं जो प्राथमिक नहीं हैं। प्रमुख समाजशास्त्री प्रोफेसर ऑकबर्न एवं निमकाफ ने भी द्वैतिक समूह के अर्थ एवं परिभाषाओं को समझाते हुए कहा है कि <coughs> सॉरी द्वैतिक समूह उन्हें कहते हैं जिनमें प्राप्त अनुभव में घनिष्ठता का अभाव होता है। आकस्मिक संपर्क ही द्वैतिक समूह का सार तत्व होता है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि प्रमुख समाजशास्त्री ऑगबर्न एवं निमकाफ ने द्वैतिक समूह को परिभाषित करते हुए कहा है कि द्वैतिक समूह वे समूह हैं जिनमें घनिष्ठता का अभाव पाया जाता है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह वे समूह हैं जो आकस्मिक संपर्क के माध्यम से भी बन सकते हैं। उन सभी समूह को द्वैतिक समूह के नाम से जाना जा सकता है। प्रमुख समाजशास्त्री लुडनबर्ग के अनुसार भी द्वैतिक समूह को परिभाषित करते हुए उन्होंने कहा है कि इन समूह को द्वैतिक समूह मानते हैं जिनमें सदस्यों के संबंध अव्यक्तिक हित प्रधान एवं व्यक्तिगत योग्यता पर आधारित होते हैं। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह वे समूह हैं जिनमें सदस्यों के संबंध अव्यक्तिक होते हैं। अर्थात इनके लिए आवश्यक नहीं है कि व्यक्ति एक दूसरे को जाने, अर्थात एक दूसरे से पूर्ण रूपेण संबंधित हो या उनके हित पूर्ण रूपेण समान मिलते हुए हों। अर्थात यदि हित पूर्ण रूपेण मिले हुए नहीं हैं तो भी हम द्वैतिक समूह को का निर्माण कर सकते हैं। अव्यक्तिक हित प्रधान एवं व्यक्तिगत योग्यता पर आधारित होते हैं। जहाँ एक और हमने द्वैतिक समूह को विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने ढंग से परिभाषित करने का प्रयास किया है, इन सभी परिभाषाओं के आधार पर कहा जा सकता है कि द्वैतिक समूह वे समूह हैं जिनमें सदस्यों के बीच अव्यक्तिक संबंध पाए जाते हैं। व्यक्तिगत रूप से यहाँ सदस्यों को जानना आवश्यक नहीं है, जिनमें शारीरिक निकटता का अभाव पाया जाता है। ये संबंध अनौपचारिक जीवन से किसी एक पक्ष पर संबंधित विशेष हितों पर आधारित होते हैं। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह वे समूह हैं जिनके अंतर्गत सामान्यतः सदस्यों में अव्यक्तिक संबंध पाए जाते हैं। अर्थात वे समूह द्वैतिक समूह है जिनके अंतर्गत आमने सामने के संबंध नहीं होते हैं। व्यक्तिगत रूप से यहाँ सदस्यों को जानना भी आवश्यक नहीं है। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत यह भी आवश्यक नहीं है कि उसे व्यक्तिगत रूप से जाने, अर्थात इनमें शारीरिक निकटता का भी अभाव पाया जाता है। ये संबंध औपचारिक जीवन के किसी एक पक्ष से संबंधित विशेष हितों पर आधारित होते हैं। ऐसे समूह को ही द्वैतिक समूह के नाम से जाना जा सकता है। जहाँ एक और हमने द्वैतिक समूह किसे कहते हैं, द्वैतिक समूह का अर्थ समझने का प्रयास, अर्थ एवं परिभाषाओं को समझने का प्रयास किया है, वहीं अब हम द्वैतिक समूह की विशेषताओं पर कुछ विस्तृत चर्चा करें तो हम कह सकते हैं कि यह समूह जानबूझकर कुछ उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनाए जाते हैं। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह किसी आवश्यकता एवं उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनाए जाते हैं, बल्कि जैसे ही आवश्यकता एवं उद्देश्य की पूर्ति समाप्त हो, सामान्यतः द्वैतिक समूह के संबंध आवश्यक नहीं है कि लंबे समय तक रुके, अर्थात वो समाप्त भी हो सकते हैं। बल्कि प्राथमिक समूह के अंतर्गत आवश्यक नहीं है कि यह आवश्यकता एवं हित हो ही। एक इन समूह में सदस्यों का एक दूसरे को व्यक्तिगत रूप से जाना आवश्यक नहीं है। यहाँ संचार के साधनों के द्वारा भी सदस्यों के बीच संबंध स्थापित हो सकते हैं। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत आवश्यक नहीं है कि वह व्यक्तिगत रूप से सदस्यों को या एक दूसरे को जाने, बल्कि संचार के साधनों के माध्यम से भी ये संबंध बन सकते हैं या स्थापित हो सकते हैं। यहाँ हम ये भी कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत सामान्यतः संबंधों में घनिष्ठता कम पाई जाती है। अर्थात इसके साथ साथ हम ये कहें कि इन समूह में शारीरिक निकटता का अभाव पाया जाता है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत आवश्यक नहीं है कि पूर्ण रूपेण व्यक्ति एक दूसरे को आवश्यक रूप से समझे या पूर्ण रूपेण व्यक्ति आमने सामने की स्थिति के अंतर्गत हो ही या उनके मध्य घनिष्ठता पूर्ण रूपेण हो, ऐसा भी कोई आवश्यक नहीं है। इनका आकार प्राथमिक समूहों की तुलना से काफ़ी विस्तृत होता है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह का आकार प्राथमिक समूहों की तुलना से काफ़ी विस्तृत या बड़ा होता है। ये समूह व्यक्ति के किसी एक पक्ष को ही प्रभावित करते हैं। जहाँ एक और हम ये कहें कि प्राथमिक समूह के अंतर्गत सामान्यतः संबंधों में घनिष्ठता अधिक देखी जा सकती है और इनका आकार काफ़ी छोटा होता है, परंतु हम कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत सदस्यों की संख्या अधिक होने के कारण या संबंधों के अंतर्गत सामान्यतः काफ़ी विस्तृत होने हो, होने के कारण ये समूह व्यक्ति के किसी एक पक्ष को ही प्रभावित करते हैं, बल्कि प्राथमिक समूह के अंतर्गत सभी पक्षों को देखा जा सकता है, वह द्वैतिक समूह के अंतर्गत किसी एक पक्ष को ही देखा जा सकता है। दूसरी ओर प्राथमिक समूह की विशेषताओं के संबंध में हम यहाँ कहें कि वो द्वैतिक समूह की विशेषताओं की, सॉरी, द्वैतिक समूह की विशेषताओं के संबंध में हम यहाँ कहें कि इनमें संबंध संविदा या समझौते की प्रकृति के होते हैं, जो निश्चित नियमों एवं शर्तों के आधार पर बनते हैं। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत जो संबंध बनते हैं वो केवल संविदा के तौर पर बनते हैं, अर्थात इनके अंतर्गत कुछ विशेष शर्तें देखी जा सकती हैं। यह समझौते की प्रकृति होती है जो निश्चित नियमों एवं शर्तों के आधार पर ही निर्धारित की जाती है। अर्थात द्वैतिक समूह के अंतर्गत संबंध जब ही बन पाते हैं जबकि उनके अंतर्गत आपस में कुछ संविदा के आधार पर कुछ शर्तों को ध्यान में रखते हुए ही या नियमों को ध्यान में रखते हुए बन, बनाए जा सकते हैं। सम, यहाँ हम द्वैतिक समूह के संबंधों में औपचारिकता पाई जाती है, अर्थात इनके अंतर्गत सामान्यतः औपचारिकता अधिक देखी जा सकती है। यहाँ व्यक्ति की बजाय परिस्थिति को विशेष महत्व प्रदान किया जा सकता है। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत व्यक्ति को इतना महत्व नहीं प्रदान किया जाता, बल्कि उसकी पद स्थान एवं स्थिति अर्थात उसकी परिस्थिति को विशेष महत्व प्रदान किया जाता है। यहाँ संबंधों में घनिष्ठता का अभाव पाया जाता है। अर्थात आप यहाँ कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह के अंतर्गत संबंधों में घनिष्ठता बहुत कम या न के बराबर पाई जाती है। यहाँ व्यक्ति को छुओ और जाओ के संबंध देखे जा सकते हैं। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह केवल आवश्यकता एवं उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनाए जाते हैं। अर्थात इनके अंतर्गत टच एंड गो, अर्थात एक दूसरे को छुओ और जाओ, जैसी आवश्यकता पूर्ति समाप्त होती है ये संबंध स्वतः ही समाप्त भी हो सकते हैं। ये समूह सदस्यों की विशिष्ट आवश्यकताओं को लेकर बनते हैं, अतः इनका स्वतः विकास नहीं होता। जैसे ही आवश्यकताएं बदलती हैं, इनके साथ इन समूह की प्रकृति में भी परिवर्तन आ जाता है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि द्वैतिक समूह केवल आवश्यकता एवं उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनते हैं और जैसे ही आवश्यकता समाप्त हुई, सामान्यतः इनकी प्रकृति के अंतर्गत भी परिवर्तन या बदलाव देखा जा सकता है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने द्वैतिक समूह किसे कहते हैं, द्वैतिक समूह का अर्थ, परिभाषा इन विशेषताओं पर कुछ विस्तृत चर्चा की थी। नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत इसी चैप्टर को कंटिन्यू रखा जाएगा। Okay, thank you.